Hello student, एक बार फिर आपका स्वगत है physics की आत्मा पर. आगे हम बात करेंगे Vegetability Propagation की जो की काईट प्रवर्दन होता है इसकी प्राकरतिक वीदी की बात करेंगे जिसमें root के द्वारा, stem के द्वारा और leaves के द्वारा मतलब किस तरह से जडों के दwardा टने के दुटार और पत्यों के दुटार किस तरह से एक नए प्लांट बन जाता है उसकी हम प्रोसेस देखेंगे तो इसमें सबसले परिट की बात करते हैं रूट जो होती है चल के जगे पर नाया प्लांट बनता चला जाएंगा जिसे आपने देखा होगा स्वीटॉय आपने सकरकंद में क्या होता है कि यहार यहां पर हमने क्या क्या हुआ प्लांट था जो क्या है यह हमारा क्या है स्वीट कोटेटो अब यह क्या करेगी आटमेटिक लिए यह जमीन के अंदर ही मुग करेगी और यहां पर एक नया प्लांट बना लेगी मतलब यह आपस में जूड़ी हुई है फिर यह इसकी जो रूट है यह इदर बना लेगी आरी बात समय है तो यह इसे बोलते हैं बाई रूट जड़ों के द्वारा के हो रहा है वेजिटिक प्रॉपोगेशन हो रहा है इस तरह से यहां पर नहीं प्लांट बनते चले जाते हैं यह किसमें देखने को मिलता है तो यह प्लांट कि रूट जो इनकी होती है वह क्या करती ही जनिन के अंदर ही वह करती चली जाती है कि तनों की बात करें, तो तनों में सबसे पहले आता है उपरी भूिस्तारी को भोलता है रणर के मेंस जो में से होता है मेंस में किद्वारे क्या होता है यहां से जमीन के अंदर जाकर यहां से एक नया प्लांट फिर बना लेगे तो इस तरह से आपने देखियो कि दूब घास जो घासे होती है वो क्या करती है क्या होती है क्या होती है क्योंकि अलग अलग बेलेडिया फेली रेती है इन बेलेडियों से क्या होता है क्या हुते हैं तो इस तरह से आपके अगला होता है अंता वहिश्थारी मतलब सकर्स सकर्स में आपके आते हैं कि अगर आप मैं अगर देखा होगा मुंट वो साभाना डेला सtsåंप इसका। यह जमीन के अंदर थो भार भी रेटेर और यह और बाया से जलेज में। जलार होता है इसमें इस तरह रहा किया होता है यह झाक्या चुक्ष्य। पांच जाता है जो का ऩड。」 निकला होता है वो देखने को नहीं अगता है इसमें यह जो k decrease में जाते हैं यहां से इस तरह दूसरा प्लांट बनाएगे हैं यहां से ब्रेव हो जाए लट घास में आप देखते हैं ब्रेक नहीं होता है तो यह हमारा अन्ता भुईस्तारी इसे सकर्स जिसे बोला जाता है इंग्लिस में एक्जांपल पुदीना गुलदाओ दिये अगला आता है भुईस्तारी भुईस्तारी में आपका आता है ऑपसेट जिसे बोल सकते हैं कि आदा हवा में और आदा पानी में अग्जांपल होगा आपका एक्जांपल से देखेंगे जैसे अगर हम बात करें एक होता है वाटर हाई सिंथ एक होता है वाटर लेट्यूस तो यह आपके दो एक्जांपल होते हैं जिसे हम बोलते हैं कि आपने नाम सुना ठीक है जिसे जल को भी बोलते हैं बतु के इस दूनर की तरह कथे इसमें क्यों होता है मान लो यह बांट्र हर इसका कला होता है तैसकेम नचकेबंर से फंच가 बाद के पहते हैं अब क्यां जो स्थ estra ravad जाएगा ओैडग चैब फाइड राफ्ट करता है यह कि तरह की कि तरह आपस न जूडए होते यंगा डॉटेба वाटर आयसंत को बंगाल का टेरर बोला जाता है जब यूग ग्रो करता है वाटर में किस न लूब ऑफ बंगाल का टेरर वाटरmus टेरर इसे बोला जाता है लिए बात यहां कि इसमें जो होता है पहला आपका मिलता है राइजों में प्रकंद आता है जिसमें आपका जिंजर आजाता है जिंजर जो कि आपका अद्रग होता है वो जमीन के अंदर होता है आपका तर्मेरिक हो जाता है यह आपने देखे हुए जब इनको लगाते हैं अध्रक को आपको जमीन में लगा देंगी प्रमेरिक को अंदर जमीन के अंदर लगाते हैं यह प्रकार के स्टेम्स होते हैं और यह जमीन के अंदर ही ग्रोव करते हैं इसलिए इन्हें क्या बोलगा है प्रकंद बोलगा है यहां पर हम देखेंगे पोटेटो आलू जो है वो आपको मिलें यह तुबर मात है अगला आता है। अगर हम इसकी कली को कई पी लगा देंगे गाली की तो ग्रोकर की नहीं प्लाट आगर इसे किसे में देखने मिलता है। आगर हम देखने को मिलेगा। तो यहां तक हमने की rhizome, pour, Glück, मोर् sires,ester, विस, देखनी में पर,, अब बात करते हैं Arial Part की अब Arial Part में आपने देखा होगा कि Arial में हम अगर बात करें तो Arial में दो बेसिक एगमपल आप देखते हैं जैसे अगर हम बात करें तो मेज तो मक्का मक्का देखिए आपने गन्ना देखा है सुगर के अगर आप इसको कई से इस तरह होते हैं यह निकले होते हैं अब इसमें क्या होता है यहां से रूट्स निकल जाती है यहां से निकल जाती है निकले होता है यह निकले होता है यह निकले होती है कहां से निकले होती है इस तेम से निकले होती है अपस्तानिक जड़े क्या बोलते हैं अपस्तानिक जड़े बोलते हैं अगर आप रूरल एरिया से ब्लोग करते हैं तो आपको सिंपल यह बात समय ना जाएगी कि अगुष्य के लगा देंगे तो वोग कर सकता है बैसिकली अम लोग लगा गती है तो उसमें क्या देखने अ इस तरह से प्लांट होता है और वह प्लांट के जो तना है उससे हर भाग से अगर करके लगाएंगे तो ब्राइफिलम में अगला होता है बेगोनिया में जो बेगोनिया होता है इसको बोलते हैं बेगोनिया को क्या बोलते हैं युदह आँ खर्मेर मतलब हाती इक बोलते हैं हाती का कान का मतलब उसकी करह उसका प्लांट होता है तो इसे बोलती है itically ये. इह ब्राइव नम connection अ градство ब्राइबियों, जो वेजिटेटिप प्रोड़क्शन एक आपना है मिलते हैं तो वह किस्कंधा है can हमसे देखना हो मिलता है होप आपको यहां तक किलियर होगा समय आएगो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कमेंट अवश्य करें थोड़ा सा इसी चल रहा है हमदी वीडियम का तो भी किलियर करें हम दिरे दिरे तो थोड़ा पेशंट गना के रखें और पढ़ाई प्रियान अपनी यह समर का टाइम है चुट्टियों का टाइम है हम लोग अभी जगे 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 जा रहा है साधी पार्टियों में ठीक है यह सीजन है चलता है बट हमारी स्टड़ी भी जरूरी है एव गुड़ देग